कोडिया जंगल बिसमिल्ला रिमान ररहीम असलाम अलेकूम क्या हाल है आप सब के आज मैं आप सब को चिकन पादम बनाना से खाऊंगी आजाँ जो पलंजरार बनास है यहां। आजोısन भीप में मटन बनार बनाया जाती है आजाए भीप में मतन में चिकन में अक्सर डोबड़े होते हैं पालग को वॉइल करके उसको पीस देते हैं उसके बात हो बनातना कि सब पहले हैं वह बलंड़न really keep एक किलो पालख मैंने ली थी दू कटने के बाद तकरीबं टीन गौव के करीब है इसी तरह से मेरे पास स्पाइस हिसे है, 1 टीज स्पून नमक है, 1 एंट अब टेबल स्पून जाल मिर्च पॉनटर है, 1 अब टीज स्पून मेरे पास हन्दी है अद्रक लसंग का पेस्ट है वन टेबल स्पूर्स यहां मैंने हरी मिर्चे लीवी है मोटी वाली तकरीबन भी आठ से दस अदा थी है दो मीडियम साइज की प्यास मैंने स्लाइस करकी रखी हुई है इसी तरह से मेरे पास तीन मीडियम साइज की टिमाटर थे जिसे मैंने चॉप कर दिया है यहाँ पर मेरे पास एक गटी सोय की है, मैंने इसमों ढोकर काटके रखा हुआ चले आएं देखते हैं कि यह से किस तरह से पकाना है मैंने इक बगोने में तब करीबन देड़ कप करीब और डाला है और यह थोड़ा सा गरम हो चुका है अब सबसे पहले मैं अपनी प्याज इसके अंदर जिस मैंने साइस करती रखे हुई थी इसमें एड़ कर दूँगी प्याज को हमने लाइट गोल्डन कलर देना है ब्राउन नहीं पढ़ना इसको बिल्कुल डार्क देखे हमारे पास प्याज ब्राउन होची है अब हम इसमें फिछ इन एड़ कर दीए प्लेन को मैं थोड़ा सा मीडियम कर दूँगी और शाथ इसके अंदर अदर प्राउन एड़ कर देखे हुई हमने चिकन को अधर क्लस्टन र प्याव के साथ उस अदर भूना थे जब तक र ब्राउन भूना है जब तक यह ब्लर वाइश साथ इन एक अधर जिए ज़ीग आति है ब्राउन उसकी गोश्ट की वोश्ट की तक अधर क्लस्टन दी र फटम ज़ाए इसका थे नहीं अधर लिए वाइट तलर ही हो जुगी है अब इस लेवल बे इसके अंदर अपने इस्टे एड़ कर दूगी और साथ लिए टिमाटर एड़ कर दूगी है हमने यहां पर टिमाटर को भूनना नहीं है नागी इसको नरम करना है जिसके इसको मिक्स रहे है अब अची दरीगे से और के बाद हम इसके इंदर फालक भी एड़ कर दी है और अब मैं इसको अची दरीगे से मिक्स कर दूगी मिक्स करने के बाद मैं तकरीबन 15 मिनट के लिए इसको धब कर रख दूगी मीडियम लो फ्रेम के उपर पालक अपना पानी चोड़ेगी और उसी में ही चिकन भी गल जाएगी और टेमाटर भी गल जाएगी पंदर मिनट के बाद मिनट के बाद मिनट को देखती हूँ चले पालक को पकते वे तकरीबन 10 मिनट हो चुए है मैं इसको तोंके रेक रही हूँ ने काफी पानी पालक ते छोड़ दिया है पालक हमारी तुब बैट दही है तेमाटर भी हमारे खुल गए अब इस लेवल प यहां पर मैं आप इसके इंदर स्वयाड कर दूगी जो मैंने काटके रखा हुआ था वह मैं इसमेड कर दूगी और इसको अची से मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद मैं तकरीबन 5-7 मिनट मजीर इसको कवर करके रखूँगी अब मैं इसके इंवेट चेक करूँए कि पानी कितना है लेकि पालक का पानी भी थोड़ा कम हो जिका है अब इस लेवल पे बाद मेरे बास धरी मिल्चे रखी निकाल कर मैंने वह इसके इंदर एड़ कर दूगी और सिर्फ दो से तीन मिल्ट के लिए इसको कवर करके अरी मिल्चे आट करने के बाद अब मैं तो से तीन मिल्ट के लिए सको कवर कर रही हूं को मैं थोड़ा सा मीडियम कर दूगी अब अब इसका धकन पूल के इसको भूल लेंगे हमारे बास लिए पालत की जादा हम पुस्री करते है इसकी हो चटी है अब मैं इसका पानी को अरी मिल्चे डालने की इस बाद मैंने तो मिल्चे को गवर इसकी थोड़ी सी इसकी फुष्पू और टेस्ट रहे हो पालक में आ जाए हमने इसको अची तरीके से भूल लेना है तादा जोड़ जोड़ से चंचे नहीं चलाई है कि चिकेन अजारे वह भूल भूल की सकती ह पालक का पानी हमारे पास हादे से ज्यादा जोड़ा हो चुका है तक रिंगे पान्चे साथ में इसको मगीद पिलेंगे तेक पालक को मैंने अची तरीके सबीन आ है और पानी मिल्कुल ड्राय हो चुका है अब हम इसका प्लेम बॉफ कर देंगे सै की हेल और ऑफ म चया साूर को देंगे वार्म को आखिब दूच करते हैं अर यहां पर देखें के मैंने पालक को डिशक कर दिया है तका हला पालक चिकन तयार हो चुका था है बहुत मगेला होता है यह आप ज्रूरू करें वीव से और मटन से इसका टेस्ट तोड़ा डिफरेंट होता है अच्छा होता है मतेका होता है आप इसको जरूर ट्राइ कीजिए और अपना फीडबैक कॉमेंट के जरीए मुझे तक जरूर हो चाहिए मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजएगा इन्शाला ताला नई रैसिपी के साथ फिर हाजिर होगी जब तक के लिए अन्ना हापीस